हरे कृष्णा, आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि जो प्याज लहसुन होता है, onion garlic होता है, वो meat eating के बराबर कैसे है, यानी कि जो pyaj lahsun है वो मांस के तुल्य कैसे हैं। डिटेल के अंदर हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो को एंड तक पूरा कंप्लीट ज़रूर देखना और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा लेना ताकि आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अल्बर्ट आइंस्टीन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोट है। अल्बर्ट आइंस्टीन बताते हैं, इस अर्थ पर यानी कि जो प्लेनेट अर्थ है इस पर सर्वाइवल करने के लिए आपको वेजिटेरियन होना बहुत ज़रूरी है। और कुछ चीज़ें भी यहाँ पर दे रखी है जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम कभी इस चीज़ पर भी बात करेंगे कि जो कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं और जो हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं उनके जो दांत होते हैं, उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो कैसा बना होता है। हालांकि अगर आप एक साइंस के स्टूडेंट हैं तो आप काफ़ी अच्छे तरीके से समझ पाओगे कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो अलग-अलग जीवों के अंदर अलग-अलग पाया जाता है। जैसे एक शेर होता है उसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो कार्निवोरस एनिमल्स के जैसा होता है। जैसा एक होता है डॉग होते हैं, उसके उनके दांत थोड़े अलग ही दिखते हैं। कभी आप इस चीज़ पर गहन research करना, जो कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं और जो हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं उनके डाइजेस्टिव सिस्टम पर और उनके दांतों पर, because उनके दांत इसी तरीके से बनाए गए हैं ताकि वो एनिमल्स को खा सके, वो मांस खा सके। बट हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम ऐसा नहीं है, तो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम इस चीज़ को सपोर्ट भी नहीं करता। तो हम खैर बात करते हैं कि जो onion garlic है वो meat eating के बराबर कैसे हैं, ठीक है, इस चीज़ को हम प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर तीन जो गुण हैं उनके बारे में बता देता हूँ और तीन जो फूड के टाइप है वो बता देता हूँ। देखिए, जो हमारी प्रकृति है उसके अंदर तीन तरह के यहाँ पर फूड हैं, तीन तरह, वैसे तो बहुत तरह के हैं, लेकिन अल्टीमेट जो रिजल्ट निकल कर आता है, जो रिजल्ट देता है, जो हमारा चेतना बनाता है, हमारा शरीर बनाता है, हमारी कॉन्शियसनेस बनाता है, वो तीन ही लेवल पर है। तो यहाँ पर तमोगुणी होता है, सतोगुणी होता है और रजोगुणी होता है। यानी कि तीन तरह के आहार है, द थ्री टाइप ऑफ फूड, और ये तीनों कैसे बनाते हैं, ये बना बनाते हैं हमारी कॉन्शियसनेस। ये जो तीनों फूड होते हैं ये यहाँ पर इनको खाने से हमारी कॉन्शियसनेस बनती है, हमारा शरीर बनता है। वो कहते हैं ना कि कुछ जो भी आप चीज़ खाओगे तो कुछ तो हमारे तन में लग जाता है, यानी कुछ से हमारा शरीर बन जाता है और कुछ से हमारा मन बन जाता है, यानी हमारी कॉन्शियसनेस। तो यहाँ पर थ्री टाइप के फूड है, ये यहाँ पर डिटेल के अंदर मैं आपको थोड़ा आगे भी बताऊंगा, तमो, सतो और रजोगुण। यानी कि अल्टीमेट जो रिजल्ट निकल कर आता है वो तमो, रजो और सतो में निकल कर आता है। बट यहाँ पर इस कलयुग के अंदर क्या है कि यहाँ पर ये जो तीनों गुण हैं ये हमेशा मिक्स में पाए जाते हैं। किसी के अंदर भी पूरा तरह से सतोगुण नहीं होगा, किसी के अंदर पूरी तरह से तमोगुण नहीं होगा और किसी के अंदर पूरी तरह से सतोगुण नहीं होता। यानी कि इनका एक मिक्सअप का लेवल होता है। किसी के अंदर मान लीजिए टेन परसेंट तमोगुण है तो यहाँ पर किसी के अंदर नाइन्टी परसेंट सतोगुण है, तो ऐसे इसका कॉम्बिनेशन होता है। तो तीनों एक साथ एक फॉर्म के अंदर एक ही व्यक्ति के अंदर भरपूर मात्रा में कहीं नहीं पाए जाते हैं ना, ठीक है। बट हम यहाँ पर आगे देखते हैं कि यहाँ पर तमो सतो के क्या चीज़ है। तो हिंदी में भी मैं आपको बता देता हूँ। इस प्रकार हमारे भोज्य पदार्थ भी सृष्टि का आधार का भाग है। इसमें तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो तीन गुण होता है उसके अंदर है।
जिससे भोज्य पदार्थ में सतगुण की अधिकता होती है उसे सात्विक कहते हैं, जिसमें रजगुण की अधिकता होती है उसे राजसिक कहते हैं, और जिसमें तम गुण की होते हैं तो उसमें तामसिक कहते हैं। तो तामसिक भोजन के अंदर जो चीज़ें आती है वो आती है प्याज, लहसुन, मूंग, मसूर की दाल, उड़द की दाल, मूंग की नहीं मसूर की और उड़द की दाल, है ना। तो ये आते हैं तामसिक भोजन के अंदर। इसके अलावा जो सात्विक भोजन, राजसिक भोजन और तामसिक भोजन होता है, तो तीन टाइप के फूड हैं और इन तीनों टाइप से हमारे जो बॉडी पर एक क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, कैसे हमारे कॉन्शियसनेस बनती है इन चीज़ों को खाने से, उस चीज़ के बारे में अगर आपको एक लंबा वीडियो चाहिए डिटेल के अंदर तो आप मुझे comment बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं कि हमें एक डिटेल के अंदर वीडियो चाहिए, तीनों भोजन पर हम वीडियो बनाइए कि हमारी कॉन्शियसनेस कैसे बनती है। तो इस भोजन के द्वारा हमारी जो कॉन्शियसनेस का निर्माण होता है उस पर मैं एक अलग सेपरेट वीडियो भी लेकर आऊँगा अगर आपके नंबर ऑफ़ कमेंट्स ज़्यादा हुए तो। अब हम बात करते हैं गुना क्या होता है, मतलब जो गुण होते हैं उसको क्या बोलते हैं। The three gunas are classified of quality of energy in all the things used in yoga science and Ayurvedic medicine. A guna is one of the three tendencies of the mind, body and consciousness. एक गुण होता है वो माइंड यानी कि जो हमारा दिमाग होता है, बॉडी होती है हमारा शरीर, और कॉन्शियसनेस जो हमारी चेतना होती है। The three gunas are called rajas, tamas and sattva, जो राजसिक, तामसिक और सात्विक भोजन के आने से बनता है। तो रजस, तमस और सत्व गुण बनते हैं। These categories are described our our behaviour, thinking and health and diet. यानी कि ये जो कैटेगरीज हैं हमारी थिंकिंग, जो हमारी हेल्थ है, हमारी डाइट है, हमारी कॉन्शियसनेस है, इन चीज़ों को डिस्क्राइब करती है। तो राजसिक जो भोजन होता है यानी कि एक्टिविटी, रेस्टलेसनेस एंड यहाँ पर एंगर वगैरह इनको कंट्रोल करती है। राजसिक से आप रिलेट कर सकते हैं एक अ, मतलब एक बहुत ही लग्जरियस लाइफ वाला जीवन जिसके अंदर आदमी मतलब भोग विलास के अंदर लिप्त रहता है, वो वाला जीवन होता है राजसिक जीवन। तो ये भो, जो भोग विलास का जो कॉन्शियसनेस है वो निर्माण होती है इससे, राजसिक भोजन से। तामसिक भोजन से आदमी के अंदर बहुत ही ज़्यादा लेथर्जी, आलस्य आता है, लैकेडाइसिकल फील करता है, बहुत ही ज़्यादा आलसी हो जाता है व्यक्ति और डल फील करता है, लेजीनेस उसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है और छोटी छोटी बातों पर एक बेंट ऑन होता है ना, वो उतारू होता है किसी भी चीज़ के लिए, लड़ने के लिए एकदम उतारू, ऐसे मतलब किसी ने कुछ हल्की सी बात बोल दी तो तुरंत तामसिक उसकी एक्टिव हो जाती है और अपना मतलब आपा खो देता है और फटाफट मतलब लड़ाई के लिए तैयार हो जाता है, मरने मारने के लिए तैयार होता है। तो ऐसे जो गुणों वाले व्यक्ति होते हैं वो तामसिक कैटेगरी के अंदर आते हैं। और सात्विक कैटेगरी एक बैलेंस्ड कैटेगरी है जिसके अंदर व्यक्ति बैलेंस बना के चलता है, हारमोनी होती है उसके अंदर, प्योरिटी होती है, हेल्थ और वेलबींग होती है। तो जो सात्विक भोजन होता है वो एकदम ज़्यादा मिर्च मसाला वाला नहीं होता, ज़्यादा तेल वाला नहीं होता। तो सात्विक भोजन एकदम सही होता है, जो हमारी पाचन क्रिया के लिए भी सही होता है और जो हमारे गुण है वो उनके लिए भी सही होता है। तो एक बढ़िया गुण यहाँ पर बनाते हैं। ठीक है, अब हम प्रूव करते हैं आगे सारी चीज़ें के बारे में। अगर आप ये पढ़ना चाहते हो डिटेल के अंदर थोड़ा, तो आप ये भी पढ़ सकते हो, राजसिक डाइट क्या होती है और ये सारी चीज़ें क्या होती है।
तो एक बार मैं राजसिक डाइट बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर टी, शुगरी फूड्स, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब मीठे मीठी चीज़ें आती हैं ना, जैसे शुगरी फूड्स बहुत ज़्यादा की बात करता हूँ, जैसे चॉकलेट्स भी इसके इसी के अंदर आते हैं, कॉफ़ी आती है। कॉफ़ी के अंदर आपको पता है एक कैफ़ीन, एक जो नशीला पदार्थ है वो आता है, कॉफ़ी के अंदर भी आता है और चाय के अंदर भी आता है। और जो फ्रीजी फूड्स फिजी फूड्स होते हैं, ये चीज़ें आप देख सकते हैं ना, तो वो चीज़ें भी आप यहाँ पर राजसिक के अंदर आती है। तामसिक के अंदर आता है, जैसे यहाँ पर आप ले सकते हैं फास्ट फूड्स आते हैं तामसिक के अंदर, जो पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह ये चीज़ें होती है। और यहाँ पर अल्कोहल वगैरह, सिगरेट और ड्रग्स एडिक्शन और ये यहाँ पर और भी चीज़ें दे रखी है। तो ये तामसिक के अंदर आप एक चीज़ से आप रिलेट कर सकते हो, ठीक है। These foods and the substances do not do nothing to to lift our energy and consciousness, in fact they pull us downward, यानी कि हमारी जो कॉन्शियसनेस है उसको नीचे की तरफ ले जाते हैं, अधोगति की तरफ लेके जाते हैं। और सात्विक फूड होता है, सात्विक फूड के अंदर जैसे यहाँ पर आते हैं फ्रूट्स आते हैं, वेजिटेबल्स आती है और जूस आते हैं, इसके अलावा पल्सेज आती है, ग्रेन्स आती है, नट्स आते हैं, सीड्स आती है, हनी आती है, हर्ब्स आती है, मिल्क आती है और डेयरी प्रोडक्ट्स आते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं ना, तो इनसे आप रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। हमारा मेन टॉपिक पर आते हैं। हमारा मेन टॉपिक है कि प्याज लहसुन खाना, ये जो तामसिक भोजन होता है ये meat eating के बराबर कैसे होता है। यानी कि हम बात कर रहे हैं onion garlic की। जो onion garlic होता है वो meat eating के बराबर कैसे होता है। देखिए मैथमेटिक्स के अंदर अगर आपने पढ़ा है तो आपको पता होगा कि एक इक्वेशन आती है A is equal to B is equal to C is equal to one. यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, मैं ए की जगह भी एक रख सकता हूँ, बी की जगह भी एक रख सकता हूँ और सी की जगह भी एक रख सकता हूँ। तो कोई भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा मौलिक अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि अब मुझे कोई भी इक्वेशन दे दी जाए, चाहे A cube B cube plus C cube बराबर कुछ क्या होगा वो चीज़ पूछ ले, तो भी यहाँ पर सारी चीज़ें मैं यहाँ पर अच्छे से निकाल दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक सेकेंड, ये क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी भी सारी चीज़ें थी वो यहाँ पर इस इक्वेशन से हम निकाल सकते हैं। यानी कि अब कोई भी इक्वेशन मुझे यहाँ पर दे दी जाए तो उस इक्वेशन से मैं यहाँ पर इस चीज़ को सॉल्व कर सकता हूँ कि यहाँ पर ए की एक, जैसे A cube B cube C cube बराबर क्या होगा, या फिर A by A by A by B बटा ए बाई बी प्लस का सी बाई टू, ऐसे कुछ कुछ भी दे दे, कोई भी इक्वेशन आती है मैथमेटिकल की, तो वो वहाँ पर मैं वन पुट करके उसका सॉल्यूशन निकाल दूंगा, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि मैं यहाँ पर ए बी और सी की जगह एक पुट कर सकता हूँ। ठीक उसी तरह से onion garlic और मीट और मसूर की दाल और meat eating, ये तीनों जो गुण प्रोड्यूस करती है, अल्टीमेटली जो गुण प्रोड्यूस करती है उस गुण का नाम है तमोगुण। यानी कि ये तमोगुण प्रोड्यूस करती है और तमोगुण जो प्रोड्यूस करती है तो यानी कि हम मान के चलते हैं कि हम मान के चलते हैं कि ये तमोगुण, यानी कि अभी हमने एक की जगह यहाँ पर जो वन है, यहाँ पर एक ही जगह वन रखा था, तो तमोगुण की जगह मैं onion garlic रख सकता हूँ। तो ये इसका अल्टीमेट रिजल्ट ये निकल कर आया कि onion garlic is equal to तमोगुणी। और यहाँ पर जो मसूर की दाल है वो भी क्या रिजल्ट दे रखी है, तमोगुणी। उसी प्रकार से जो मीट है वो भी क्या रिजल्ट दे रखा है, तमोगुणी। यानी कि जो आहार के बेसिस पर हम बात करें तो onion garlic, मसूर दाल और meat eating ये तीनों तमोगुण आहार दे रही है, यानी कि तमोगुण में रिजल्ट दे रही है। तो मान के चलते हैं कि यहाँ पर onion garlic, मसूर दाल और meat eating ये तीनों एक गुण दे रही है, तो तीनों एक ही बराबर हुई है। तो एक ही बराबर हुई तो हम ये मानते हैं कि यहाँ पर meat eating और onion garlic ईटिंग दोनों एक ही चीज़ है, दोनों एक ही बराबर हैं, तो इसके अंदर कोई अंतर्भेद नहीं है। तो मैंने यहाँ पर आपको मैथमेटिकल इक्वेशंस के हिसाब से समझाया। और अगर आप एक और डिटेल के अंदर वीडियो चाहते हैं फूड के ऊपर, भोजन के ऊपर कि कौन से भोजन से हमारी कॉन्शियसनेस पर क्या प्रभाव पड़ता है, राजसिक, तामसिक और सात्विक, इन तीनों को हम, हम मिक्सअप करके लेकर चलेंगे, आगे पूरी सारी चीज़ें बताएंगे। तो अगर आप चाहते हैं ऐसा वीडियो तो comment में लिखकर ज़रूर बता देना। और अगर यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक करके ज़रूर बताना और comment भी कर देना, ताकि आप मुझे, मुझे समझ पाओ, ताकि मैं आपको समझ पाऊँ। आपको कोई प्रॉब्लम हो तो comment भी पूछ लेना, ठीक है। और ऐसे ही वीडियोज़ इस चैनल पर आते रहेंगे, तो उसके लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लेना।